जय हिंद दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करते हैं आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, पंचायत सहायक भर्ती से रिलेटेड हम हर एक लेटेस्ट अपडेट लगातार आपको दे रहे हैं। दोस्तों, कुछ कमेंट्स आए थे कमेंट्स बॉक्स में, मैंने देखा कुछ लोग ऐसा पूछ रहे हैं कि सर जो भी कंप्यूटर वगैरह खरीदारी करनी है उसमें क्या-क्या स्पेसिफिकेशन होने चाहिए। दोस्तों, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है और कंप्यूटर लगने से संबंधित क्या लेटेस्ट अपडेट है वो भी जानकारी आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखिए। आपसे निवेदन करें, अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी दबा लीजिए ताकि आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले मिले और आप सही जानकारी से रूबरू हो सके, सही जानकारी को जान पाएँ और समझ पाएँ। दोस्तों, बहुत ही बार ऐसे तो आदेश आए हैं कि कंप्यूटर अब लग जाएंगे, अब लग जाएंगे, ऐसा लगातार देखने को मिलते हैं। ऐसे ही तमाम आदेश अभी भी देखने को मिल रहे हैं, लेकिन ज़मीनी सच्चाई कुछ और ही है। यहाँ पे सीधा-सीधा लापरवाही देखने को मिल रही है और ज़मीन पे जो भी ब्लॉक हैं, ब्लॉक स्तर पे जो भी ग्राम पंचायतें हैं, उसमें अभी भी सिस्टम नहीं लगे हैं और ना ही आने वाले समय में लगते दिख रहे हैं। कारण ये है दोस्तों कि जिस तरीके से आदेश आ रहे हैं, उसकी लापरवाही जिस तरीके से हो रही है, उसको देखते हुए अगर आदेश आ भी जाते हैं तो उस पर बिलीव कर पाना बहुत ही मुश्किल है। कोई भी बिलीव नहीं कर पाएगा, क्योंकि मैं लगातार आदेश देख रहा हूँ, आदेश आ रहे हैं, जा रहे हैं, लेकिन ज़मीनी स्तर पे कार्य नहीं हो रहे हैं। दोस्तों, सबसे पहले मैं स्पेसिफिकेशन पे चर्चा करने वाला हूँ, उसके बाद आपको एक आदेश दिखाने वाला हूँ कि क्या है कंप्यूटर को लगाने के आदेश और किस तरीके से उसमें बात कही जा रही है, सचिव पे कार्रवाई करने की बात कही जा रही है और एक टाइमिंग फिक्स दिया गया है, टाइम फिक्स दिया गया कि इस टाइम तक लग जाना चाहिए, लेकिन फिर भी मुझे पता है कि वहाँ पर नहीं लगने वाले हैं। लेकिन ऐसे ही आदेश मेरे पास बहुत सारे हैं, बहुत सारे पीडीएफ मैं रखा हूँ जिस तरीके से आदेश आ रहे हैं और उसको मैं रीड करता हूँ, देखता हूँ तो देखता हूँ कि इस आदेश का कोई मतलब ज़मीनी स्तर से है ही नहीं, केवल कागज़ों में ऐसे आदेश आते हैं और फिर वहीं पे दफन होके रह जाते हैं, जो कि बहुत ही बड़ी कमी है। या अधिकारियों की बोले, अधिकारियों को तो सीधा कार्रवाई करनी चाहिए। अगर आप टारगेट दे रहे हैं कि इस टाइम पे इस पंचायत सचिवालय में कंप्यूटर लग जाने चाहिए, अगर वहाँ पे नहीं लग रहा है तो फिर यहाँ पे सचिव की घोर लापरवाही देखने को मिल रही है। तो जो भी बड़े स्तर के अधिकारी हैं, सीडीओ हैं या फिर डीपीआरओ हैं, इन लोगों को तत्काल प्रभाव पे इन पे कड़ी कार्रवाई कर देनी चाहिए तुरंत, क्योंकि यहाँ पे आदेश आ रहे हैं और डीपीआरओ के आदेश की अवहेलना हो रही है, सीडीओ के आदेश की अवहेलना हो रही है, तो ये कहीं भी सही नहीं है। अगर ऐसे ही अवहेलना होती रही तो फिर खिलवाड़ बन जाएगा और सभी पंचायत सहायक इस बात को भी देख रहे हैं कि इन आदेश का कोई मतलब नहीं है। दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको स्पेसिफिकेशन दिखाता हूं, क्या-क्या स्पेसिफिकेशन चाहिए, उसके बाद मैं आपको आदेश दिखाऊंगा। चलिए चलते हैं स्क्रीन पे।
ये डेस्कटॉप का स्पेसिफिकेशन है। प्रोसेसर आप देख सकते हैं इंटेल एएमडी है। Processor description Intel core i three third generation है। और यहाँ पे अगर ग्राफिक्स टाइप की बात करें तो इनग्रेटेड यहाँ पे दिखाया दे रहा है। प्रोसेसर की बात करें तो आप देख सकते हैं 2.9 या इससे ऊपर तमाम दिखाई दे रहे हैं। मॉनिटर की बात करें तो यहाँ पे 1920 इंटू एक हज़ार अस्सी यहाँ पे दिखाई दे रहा है। मॉनिटर टेक्नोलॉजी डिस्प्ले आईपीएस है और यहाँ पे हार्ड डिस्क आपको एक हज़ार जी बी यानी कि वन टी बी बोलते हैं, ये भी दिखाई दे रहा है। रैम फोर जी बी है और यहाँ पे आप देख सकते हैं रैम की जो स्पेसिफिकेशन है वो बत्तीस और सिक्सटी फोर यहाँ पे दिखाया गया है। ओएस फैक्ट्री प्रीलोडेड की बात करें तो विंडोज़ टेन उसमें डालने को बोला गया है और इसके अलावा आपको तमाम चीज़ें यहाँ पे डीवीडी राइटर भी देखने को मिल रहा है और तीस साल, तीन साल की यहाँ पे ऑन साइट वारंटी भी दी जाएगी, ऐसा इसमें दिया जा रहा है। मैं आपको प्रिंटर के स्पेसिफिकेशन दिखा दूं तो आप देख सकते हैं multi functional laser printer, print copy and scan, यानी कि तीनों चीज़ें कर ले। इसके साथ साथ टाइप ऑफ प्रिंटर तो मोनो है, पीपीएम 27 और हायर या उससे अधिक ये दिया गया है। वारंटी वन ईयर वारंटी या उससे फिर अधिक ये यहाँ पे दर्शाया गया है। अब आगे आपको मैं बात कर दूं तो ये दोस्तों आप देख रहे हैं यूपीएस का स्पेसिफिकेशन है, वन किलोवाट ऑनलाइन स्टैंडी, फिर से रेटिंग यहाँ पे दी गई है one by one six eight, load power दिया गया है, यहाँ पे नो ऑफ आउटलेट प्लग दिया गया है, तीन और एबोव मतलब तीन हो या उससे फिर अधिक हो, बैकअप टाइम तीन मिनट तीस मिनट से अधिक हो, और बैटरी कैपेसिटी जो है एक सौ अड़सठ वी ए एच या उससे फिर अधिक हो, क्योंकि यहाँ पे मिनिमम दर्शाया गया है। सर्टिफिकेट वी आई एस ओ और तीन साल की यहाँ पे ऑन साइट इसकी वारंटी हो, ये यहाँ पे दर्शाया गया है। इसके साथ साथ वेबकैम अगर आप देखना चाहें तो आप देख सकते हैं, वेबकैम दिया गया है यहाँ पे तीन मेगापिक्सल और हायर या उससे अधिक। यहाँ पे मिनिमम फोकस लेंथ है तीस, यहाँ पे माइक्रोफोन फ्रॉम फैक्टर है बिल्ट इन, यहाँ पे वीडियो कैप्चर रेजोल्यूशन है 720 पे और इससे अधिक, वोल्टास है 240 वोल्ट्स और यहाँ पे कनेक्टर टाइप जो है यूएसबी है। दोस्तों अब ये मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पे यूपीएस स्पेसिफिकेशन में, तो type one kilowatt online strategy, ये दोस्तों तो मैंने आपको बताया ही, ये सेम चीज़ है। अब ये है मेन चीज़ जो आपको दिखाया गया है। कार्यालय कुर्सी है तो, तो यहाँ पे 25 कुर्सी एक एक हज़ार रुपये की, तो यहाँ पच्चीस हज़ार रुपये हो जाते हैं। ऑफिस कुर्सी मेज तो दो हज़ार रुपये एक का, तो तीन मेज तो छः हज़ार हो जाते हैं। स्टील अलमारी या रैंक तो फिर पचासी सौ रुपये का एक, और यहाँ पे दो दर्शाया गया तो सत्रह हज़ार रुपये। सोलर पैनल बैटरी एवं इन्वर्टर सहित यहाँ पे अड़तीस हज़ार रुपये किए गए हैं एक सेट का। दरी पंद्रह सौ रुपये की दो है तो तीन हज़ार रुपये है। पंखा कमरे में उपलब्धता एवं आवश्यकता अनुसार, तो यहाँ से आवश्यकता अनुसार का मतलब है कि अगर आपको इससे अधिक चाहिए तो आप लोग लगा सकते हैं। तो ये दो हज़ार गुणे तीन यानी छः हज़ार दिखाया गया, यानी कि एक पंखा दो हज़ार का लगना है। डेस्कटॉप कंप्यूटर यूपीएस, इसका जो भी स्पेसिफिकेशन है मैंने आपको दिखा दिया। सीसीटीवी कैमरा एवं सहवर्ती उपकरण है, तो मैंने ये भी चीज़ें आपको यहाँ पे दिखा दी।
दोस्तों अपने तमाम स्पेसिफिकेशन को समझा, आखिर सीपीयू में क्या-क्या चीज़ें होनी चाहिए, क्या-क्या उसमें क्राइटेरिया दी हुई है, जो रोम है उसकी क्राइटेरिया, रैम है उसकी क्राइटेरिया, हार्ड डिस्क की क्राइटेरिया, तमाम चीज़ें उसमें दी हुई हैं कि कैसे कैसे क्या-क्या प्रोसेसर चाहिए, ये तमाम चीज़ें आप लोगों ने देखी। इसके साथ साथ सीसीटीवी कैमरे की भी देखी, उसमें क्या रेगुलेशन होने चाहिए, जो भी सिस्टम लगने वाले हैं उसका मॉनिटर कितने बाई कितने का होना चाहिए। इसके साथ साथ प्रिंटर का क्या होना चाहिए, प्रिंटर का रेजोल्यूशन क्या होना चाहिए, ऑल इन वन होना चाहिए, colour and black and white होना चाहिए, स्कैनर होना चाहिए, तमाम चीज़ें आप लोगों ने देखी और उम्मीद करूंगा कि आप लोग समझ गए होंगे कि आखिर क्या एक्चुअल यहाँ जियो में लिखा गया है कि क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे उसकी स्पेसिफिकेशन क्या होनी चाहिए और क्या-क्या चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे पंचायत भवन में मुहैया कराने के लिए कही गई है। दोस्तों आप इसको रीड कर सकते हैं, अगर किसी भी साथी को ये पीडीएफ चाहिए तो आप डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप उससे जुड़ के ये पीडीएफ हमसे ले सकते हैं। दोस्तों ये वही पीडीएफ है सबसे पहले जो लॉन्च हुआ था इस भर्ती को लेके, जो शासन आदेश द्वारा दिया गया था, उसी में ये सारी पीडीएफ में ये पेज मौजूद है और ये पेज बहुत ही महत्वपूर्ण है, ये हमेशा कार्य आता है आप लोगों को और आप लोग इसे देख के समझ सकते हैं, जान सकते हैं कि क्या-क्या चीज़ों की ज़रूरत है और क्या-क्या चीज़ लगाने के लिए पंचायत भवन में बोले गए हैं। दोस्तों ये हो गया जो भी मटेरियल है, जो भी कंप्यूटर सामग्री है और जो भी वहाँ पे कुर्सी फर्नीचर वगैरह हैं उसकी यहाँ पे स्पेसिफिकेशन मैंने आपको यहाँ पे दिखाने का प्रयास किया। अब रही बात दोस्तों कि आदेश क्या है कंप्यूटर को लगाने का, तो चलिए पहले आदेश पे चलते हैं, उसके बाद फिर आगे चर्चा करेंगे।
कार्यालय खंड विकास अधिकारी प्रयागपुर बहराइच, समस्त ग्राम पंचायत सचिव विकास खंड प्रयागपुर बहराइच। आप लोगों को साप्ताहिक बैठकों में बार बार निर्देशित करने के बावजूद ग्राम पंचायत सचिवालयों में अवगत मात्र 18 कंप्यूटर लगाने हेतु सूचना दी गई है, जबकि मुख्य विकास अधिकारी महोदय बहराइच द्वारा दिनांक एक चार दो हज़ार बाईस को आयोजित जिला स्तरीय समीक्षा बैठक में कड़ा रोष प्रकट किया गया है। इस संबंध में दिनांक चार चार दो हज़ार बाईस पंचायत भवन कार्यक्रम में कार्य करते हुए पंचायत सहायकों की डिजिटल डायरी मांगी गई है। अतः आप लोगों को निर्देशित किया जाता है कि चार चार दो हज़ार बाईस को बारह बजे तक पंचायत सहायकों के कार्य करते हुए डिजिटल डायरी प्रस्तुत करें। यदि आप लोग द्वारा फर्नीचर एवं कंप्यूटर की व्यवस्था नहीं दर्शाई जाती है तो आप लोग स्वयं जिम्मेदार होंगे। यहाँ पे सीधा सीधा चेतावनी दे दी गई है इस पत्र के माध्यम से सभी सचिवों को कि अगर आप लोग अपने सचिवालय में फर्नीचर और कंप्यूटर की व्यवस्था नहीं दर्शाते हैं तो फिर आप लोगों की ये जिम्मेदारी।
तो साथियों, आपने आदेश भी देखा, क्या आदेश है कि अगर इस टाइम तक नहीं होते हैं, इस डेट तक नहीं होते हैं तो फिर इसकी जिम्मेदारी डायरेक्ट सचिव की हो जाएगी। दोस्तों, आपको क्या लगता है कि इसमें हो जाने वाला है जो टाइमिंग दी जा रही है? क्योंकि ऐसी ऐसी मैंने बहुत ज़्यादा टाइमिंग देखी, एक नहीं देखी है। तो ऐसे टाइम आते हैं, टाइम जाते हैं और डायरेक्ट आदेश भी आते हैं और उसकी अवहेलना भी लगातार यहाँ पे देखने को मिल रही है पंचायत सचिवालय से संबंधित। आपको क्या लगता है दोस्तों, क्या इस आदेश का पालन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा? आप हमारे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइए कि कितना हद तक जो भी आदेश है उनका पालन हो रहा है और इसमें क्या कितना हद तक सच्चाई है, जो भी अधिकारी हैं उसको सीरियसली ले रहे हैं और कितने अधिकारी इस चीज़ को मजाक में ले रहे हैं और बिल्कुल इस भर्ती को और पंचायत सहायकों को मजाक बना के रख दिया है। दोस्तों, उम्मीद करेंगे आपको ये तमाम जानकारी अच्छी लगी होगी। ऐसी तमाम जानकारी के लिए आप हमारे साथ बने रहे हैं, हम आपको हर एक लेटेस्ट अपडेट से लगातार रूबरू कराते रहेंगे। दोस्तों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली जानकारी के साथ अगले वीडियो में। फिलहाल के लिए विदा लेंगे दोस्तों, जय हिंद।